नमस्कार मैं हूं दिव्यरानी और आप देखरें जीयन भारत राजस्थान के स्री गंगा नगर में भारत पाकिस्तान से सटे इलाके में सेना के यूद अभ्यास के दोरान एक बड़ा हाथसा हो गया इस हाथसे में एक सेना की जिपसी में आग लग गई इसमें बैठे तीन जवान बाहर ना निकल पाने के कारण उनकी जलने से मौत हो गई जबकि बताया जा रहा है कि पाँच जवान अभी भी गंभी रूप से घायल है जानकारी के अनुसार घटना गुरुवार रात करेब तीन बजे की बतायी जा रही है हलांकी अभी तक पर्स नहीं हो पाया है कि घटना किस कारण से हुई है लेकिन सेना के सूत्रों के माने तो कहा जा रहा है कि अभ्यास के दौरान हर गाड़ी में किसी ना किसी तरह के बारूद, गोले और ज्वलन सील पदात रखे होते हैं इसी बीज किसी वज़ा से आग लग गई और जवानों को संभलने का मौका तक नहीं मिला गायल जवानों का इलाज सेना के सूरतगर स्पताल में जारी है इस हाथसे के जानकारी सबसे पहले ग्रामिनों को लगी, इसके बाद सेना को हाथसे के बारे में जानकारी दी तब सेना ने मौके पर पहुँचकर सभी जवानों को बाहर निकाल आया और घायल जवानों को आनद फालन में अस्पताल पहुँचाया अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें जीन भारत के साथ धन्यवाद